इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Betavert दो अड़तालीस Tablet CR को आंतरिक कान के मेनियर रोग नामक डिसऑर्डर की रोकथाम और इलाज के लिए इस्तेमाल किया जाता है। लक्षणों में चक्कर आना यानी कि वर्टिगो, कान बजना यानी कि टिनिटस और सुनने की क्षमता खोना शामिल है, जो संभवतः कान में तरल पदार्थ के कारण होता है। यह दवा तरल पदार्थ की मात्रा को कम करके लक्षणों से राहत देने में मदद करती है। Betavert दो अड़तालीस Tablet CR का अधिकतम लाभ प्राप्त करने के लिए इसे बिना तोड़े पानी के साथ निगला जाना चाहिए और हर दिन इसे एक नियत समय पर लिया जाना चाहिए। आपका डॉक्टर यह निर्णय लेगा कि आपके लक्षणों से राहत पाने के लिए सही खुराक क्या है और आपको कितनी बार इसे लेने की ज़रूरत है। आपको इस दवा को कई महीनों तक लेने की ज़रूरत हो सकती है और भले ही आप बेहतर महसूस करना करें, लेकिन आपको इसे डॉक्टर द्वारा निर्धारित समय तक लेना चाहिए। आम साइड इफ़ेक्ट में सिर दर्द, मितली और अपच यानी कि डिस्पेप्सिया शामिल हैं। आपको पेट में दर्द और पेट फूलना भी हो सकता है। इस दवा को भोजन के साथ लेने से पेट की समस्याओं को कम करने में मदद मिल सकती है। इस दवा को लेने से पहले अगर आपको पेट का अल्सर, अस्थमा या उच्च या कम ब्लड प्रेशर है तो आपको अपने डॉक्टर से बात करनी चाहिए। अपनी सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए आपको उसे यह भी बताना चाहिए कि आप कौन सी अन्य दवाएं ले रहे हैं। अगर आप प्रेग्नेंट हैं, प्रेग्नेंट होने की कोशिश कर रही हैं या स्तनपान करा रही हैं तो भी अपने डॉक्टर से बात करें। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।